Dear kids, now we will do page number 30, 31 and 32. Okay, let's start. बेटा आपने अब इन द लास्ट वीडियो में जो है वो add using the number line, number line का यूज करते हुए ऐड करना सीखा था ना, वैसे ही करना है अब इसमें। Okay, five plus two, five plus two. अब जीरो से देखो आप फाइव पे जाओगे, पहले फाइव तक आ गए, अब नेक्स्ट टू स्टेप आगे जाना है ना आपको, six seven. Okay, your answer is seven and write here seven. Next अब टू है तो जीरो से सीधा किस पे जाओगे बेटा, टू पे, ठीक है। और फिर नेक्स्ट अब देखो किस फोर है ना, नेक्स्ट डिजिट अब फोर स्टेप आगे जाना है, ठीक है। One two three four, four step आगे आगे, तो आप किस पे पहुंचे हो, सिक्स पे। Your answer is six and write here six. Next one plus four, अब देखो आप जीरो से आप किस पे जाओगे बेटा, वन पे। नेक्स्ट आपका अब क्या है नंबर फोर है ना, तो फोर स्टेप आपने आगे जाना है, one two three four. Your अब कहाँ पे पहुंचे आप, फाइव पे। Your answer is five and write here five. Next three plus two, ठीक है, आप, आपका फर्स्ट जो है वो नंबर क्या है बेटा, थ्री। जीरो से आप कहाँ पे जाओगे, थ्री पे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, टू, मीन्स आपने टू स्टेप आगे जाना है, वन टू, टू स्टेप आगे आगे। Your answer is five and write here five. Okay, next अब आपका फर्स्ट क्या है डिजिट बेटा, थ्री। देखो आप सीधा जंप करोगे थ्री पे। अब नेक्स्ट क्या है डिजिट आपका, सिक्स, मीन्स सिक्स स्टेप आगे जाना है, one two three four five six, है ना। तो आप किस पे पहुंचे बेटा, नाइन पे। Your answer is nine and write here nine. Next क्या है बेटा, टू और टू। अब फर्स्ट टू है ना, तो आप यहाँ से सीधा जंप करेंगे टू पे, कर दिया। अब टू स्टेप आगे जाना है, वन टू। अब किस पे आए आप, फोर पे। Your answer is four and write here four. Okay, next बेटा वर्टिकल फॉर्म में करना है, आपको मैम ने अभी समझाया बोर्ड पे, यस ना। अब सेवन को keep in your mind and one finger up, one finger up कर ली। We will count after seven, seven से आफ्टर काउंट करेंगे ना, मीन्स सेवन के बाद, तो सेवन के बाद अब वन कितना होता है, eight. Your answer is eight and write here eight. First up digit क्या है, three. Three keep in your mind and four finger up, one two three four, four finger up हो गई। अब देखो we will count after three, four five six seven. Your answer is seven and write here seven.
Next, your first digit क्या है बेटा? Five. Keep in your mind. And next क्या है? Four. Four count on your count on your finger. Finger ना, one two three four, four finger up. We will count after five, six, seven, eight, nine. Your answer is nine and right here nine. Next, your first digit क्या है? फोर एंड सेकंड क्या है? Two. Two finger up. We will count after four, five, six. Your answer is six and right here six. Come to next page बेटा। अब आपने प्रॉपर्टी सीखी थी, है ना? प्रॉपर्टी में आपने क्या सीखा था? व्हेन वन इज ऐड, कोई भी नंबर में बेटा आप वन ऐड करोगे तो उसका आंसर क्या होगा? गिवन नंबर के जस्ट आफ्टर वाला। यस ना? अब देखो वन प्लस वन टू। अब देखो यहाँ क्या दे रखा है? टू प्लस वन, टू में हमने वन ऐड करना है तो टू के बाद आपको पता है थ्री आता है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? Three. Next three plus one, ठीक है, अब थ्री में आप वन ऐड कर रहे हो। अभी मैम ने बताया ना, जब हम थ्री में कोई भी नंबर गिवन होता है उसमें वन ऐड करते हैं तो आपका आंसर क्या होगा? जो गिवन नंबर के जस्ट आफ्टर वाला होगा। तो गिवन नंबर क्या है? थ्री है ना, तो उससे आफ्टर क्या होता है? मीन्स उसके बाद क्या आता है? थ्री के बाद फोर, तो आपका आंसर क्या आ गया? फोर। नेक्स्ट, अब देखो फोर है, अब प्लस, अब आप यहाँ पर दे रखा है बेटा dash is equal to five, means अब फोर से जस्ट बाद वाला ही नंबर है। फोर के बाद क्या आता है? फाइव। फोर के जस्ट बाद वाला ही नंबर दे रखा है, तो आपको पता चलना चाहिए इसमें कि कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है, वन वाली। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा? वन। ओके, ऐसे ही नेक्स्ट में बेटा आप जैसे सिक्स है, अब उसके जस्ट आफ्टर वाला ही दे रखा है नंबर आपको सेवन, क्योंकि सिक्स के बाद क्या आता है? सेवन आता है ना, उसके जस्ट आफ्टर वाला ही नंबर है। तो आपको इससे पता चल गया कि क्या, क्या हुआ आपको कि इससे कि वन एडिड वाली प्रॉपर्टी है, तो आपने यहाँ पे क्या लिखना है? वन। नेक्स्ट, अब dash plus one is equal to eight, ठीक है, मीन्स आपने क्या करना है, आप देखो अब वन ऐड, अब हमारे को गिवन नंबर नहीं है, उसमें आपने वन ऐड किया, आपको आपका आंसर क्या आया? एट। मीन्स अब आपको पता होना चाहिए कि आपने जो है किसमें वन ऐड करना था, मतलब आपने एट से क्या करना है, बिफोर वाला नंबर लिख सकते हैं ना, तो मीन्स अब एट से पहले वाला नंबर क्या था बेटा? सेवन। सेवन से बाद वाला नंबर क्या हो गया? एट। अब आपको इससे पता चल गया कि सेवन में वन ऐड करेंगे या वन ऐड करेंगे तो एडिट प्रॉपर्टी लग गई, तो सेवन के मीन्स जस्ट आफ्टर जो नंबर आता है वो क्या होता है? Eight. Come to next page.
नेक्स्ट पेज में बेटा अब एडेड ज़ीरो प्रॉपर्टी। अभी मैम ने बताया ज़ीरो मीन्स नथिंग होता है, ठीक है। अगर कोई भी गिवन नंबर में आप ज़ीरो ऐड करते हो तो आपका आंसर क्या रहता है? Same number. Your answer is the same number. Same रहेगा ना, मीन्स गिवन नंबर जो होगा वही रहेगा, ठीक है। अब देखो जैसे अब इसमें ये एग्जाम्पल भी दे रखा है, जैसे फाइव बॉल्स हैं, ठीक है। अब इसमें ज़ीरो बॉल ऐड हुई हैं तो आपके पास कितनी होंगी? फाइव बॉल्स ही रहेंगी, ठीक है। ज़ीरो मीन्स क्या होता है? नथिंग। ज़ीरो एप्पल्स हैं, अब थ्री एप्पल, ज़ीरो में थ्री ऐड किया तो भी आपके पास थ्री ही एप्पल रहेंगे, ठीक है। Zero means nothing, nothing means कुछ नहीं। ऐसे ही फोर डॉल्स हैं, ठीक है ना, एंड ज़ीरो बॉल्स आप ऐड करोगे तो is equal to क्या आएगा? फोर डॉल्स, ठीक है। अब देखो ऐसे ही टू प्लस ज़ीरो, अब गिवन नंबर में हम ज़ीरो ऐड कर रहे हैं तो your answer is given number. आपका आंसर क्या होगा? वो जी गिवन नंबर ही होगा, means two plus zero two. Okay, अब next zero plus five, tell me hurry up, five, very nice. Next अब zero plus dash is equal to six, बताओ अब ज़ीरो में हम क्या ऐड करें कि सिक्स ही आ जाए? सिक्स ही आएगा ना, क्योंकि ज़ीरो में हम सेम नंबर ऐड करते हैं, जो हम ये आपका जो आंसर होगा वही ऐड करेंगे जब भी आंसर सेम आता है ना। ओके, नेक्स्ट नाइन में हम ज़ीरो ऐड करेंगे, your answer is nine. Okay, अब एट में हम क्या ऐड करें कि एट ही रहे, ठीक है। आपके पास एट कैंडीज हैं तो अब मैं उसमें क्या ऐड करूं कि आपके पास एट ही कैंडी रहे? कुछ भी नहीं ना। अगर मैं कुछ भी ऐड नहीं करूंगी जब भी आपके पास एट कैंडीज रहेंगी, यस ना। और कुछ नथिंग मीन्स ज़ीरो, एट में हम ज़ीरो ऐड करेंगे तो आपका आंसर क्या रहेगा? एट। ऐसे ही इसमें है, टेन में हम क्या ऐड करेंगे? ज़ीरो ऐड करेंगे, your answer is क्या रहेगा? टेन। ओके बेटा, अंडरस्टूड?